हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahppuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। बिफोर I start, अगर आप मेरे साथ Tarot Astrology का सेशन बुक करना चाहते हैं जिसमें रेमेडीज़ और काउंसलिंग इंक्लूडेड है, आपको मेरी कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और इस वीडियो के एंड में भी मिल जाएंगी। और मैं आपको यही कहूँगी कि अगर आप मुझे व्हाट्सएप मैसेज करेंगे तो ज़्यादा बेहतर रहेगा, क्योंकि बहुत सारे फ़ोन कॉल्स आते हैं, phone calls at times miss हो जाते हैं, लेकिन जब आप व्हाट्सएप पे मैसेज करते हैं आपको डेफिनेटली जवाब मिलता है। और इसी के साथ साथ कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल शुरू करते हैं। ये 23 September से लेकर 29 September तक की आपकी Tarot Readings हैं, tarotpredictions हैं और इस वीडियो में सभी साइंस के साप्ताहिक राशिफल हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपकी राशि के सामने टाइम स्टैम्प है, आप उस पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपकी रीडिंग आ जाएगी। और बहुत सारे लोगों का सवाल होता है कि मैम इस रीडिंग को हम किस साइन के हिसाब से देखें, तो Tarot Reading को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। एरीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द लवर्स। और देखिए लवर्स का कार्ड यहाँ पर रिलेशनशिप्स की बात करता है और जो भी चीज़ हम लोग बहुत इंजॉय करते हैं या फिर जिसके लिए हम बहुत पैशनेट होते हैं उस चीज़ को भी रिप्रेजेंट करता है। और स्पेसिफिकली इस वीक आपके प्रोफेशनल फ्रंट में इसी के अराउंड एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। यानी कि कुछ एरीज के लिए हो सकता है कि अगेन जिस काम को लेकर आप बहुत पैशनेट हैं, आप बहुत इंजॉय करते हैं, आप उस पर ज़्यादा फोकस कर रहे हैं, या फिर सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि आपको वही काम करने को मिल रहा है और आप बहुत हैप्पी फील कर रहे हैं, या फिर you know जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका रिलेशनशिप कैसे बेहतर हो इस पे फोकस कर रहे हैं, या फिर से मैं कहूँगी सिचुएशन सर्कमस्टांसेस ऐसे हैं कि उनके साथ आपकी बड़ी अच्छी बॉन्डिंग हो रही है, बहुत अच्छे से आप उनके साथ कनेक्ट कर रहे हैं, आपके रिलेशनशिप्स ओवरऑल प्रोफेशनल फ्रंट में बेहतर हो रहे हैं। और कहीं ये कार्ड चॉइसेस और डिसीजंस को भी रिप्रेजेंट करता है। तो कुछ एरीज के लिए ये भी हो सकता है कि कोई डिसीजन, कोई चॉइस आपको लेनी है, उसके ऊपर आप फोकस कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक सोच रह रही है। और कुछ के लिए हो सकता है एक कन्फ्यूजन भी रह रहा है कि आप क्या करें, दिल की सुने या फिर दिमाग की सुने। और देखिए लवर्स का कार्ड आपको यहाँ पर यही कह रहा है कि इस वीक आपने दिल की ज़्यादा सुननी है। नॉर्मली प्रोफेशनल फ्रंट में मैं हमेशा कहती हूँ कि भाई हेड ओवर हार्ट होना चाहिए, ज़्यादा हमें लॉजिकली चीज़ों को डील करना चाहिए, बट क्योंकि इस बारी लवर्स का कार्ड है तो दिल की आवाज़ को आप ना इग्नोर करें, अपने दिल की आवाज़ ज़रूर you know nutshell में मैं कहूँगी आप सुने। ओवरऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट में ठीक ठाक जाता हुआ दिख रहा है।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइट ऑफ माइकल का कार्ड है। तो देखिए कहीं रिवर्स एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में कहीं कार्ड्स कहते हैं दिल की बात सुने और पर्सनल फ्रंट में कार्ड्स कह रहे हैं कि दिमाग की ज़्यादा बात सुने, और कभी-कभी ये रिवर्स चीज़ें हमें करनी पड़ती हैं। और अगर हम नाइट ऑफ माइकल के हिसाब से पर्सनल फ्रंट को देखें तो बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ती हुई दिख रही हैं। इनफैक्ट कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि सडन चेंजेस हो रहे हैं, कुछ चेंजेस आपने एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे वो इस वीक रह रहे हैं। और क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो कोई बहुत बड़ा चेंज नहीं होगा, इक्का दुक्का लोगों की बात अलग है। छोटे मोटे बदलाव, छोटे मोटे चेंजेस अगेन जो आपने एक्सपेक्ट नहीं करे थे, जिनकी आपको उम्मीद नहीं थी, वो रहते हुए दिख रहे हैं। और ये कार्ड कहीं ट्रैवल की भी बात करता है, तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है ऑल ऑफ अ सडन आपका ट्रैवल का प्रोग्राम बन रहा है या फिर आप ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं। एक मूवमेंट, एक शिफ्ट फिर से मैं कहूँगी बहुत तेज़ी से आते हुए दिख रही है। और या तो आप चीज़ों को लेकर बहुत इम्पल्सिव हो रहे हैं या फिर एक्सटर्नल फ्रंट में इतनी तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ रही हैं कि आपको लग रहा है कि आप बस रुक नहीं सकते हैं, आपको इन्हीं सब चीज़ों के साथ अपनी स्पीड मैच करनी है, नहीं तो आप किसी चीज़ को मिस कर देंगे। और कहीं इन द प्रोसेस आप लॉजिकल हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं, तो ये कार्ड आपको यही सजेस्ट करता है कि अगर आपने दिल की ज़्यादा पर्सनल फ्रंट में सुनी या फिर you know आप इमोशन से कैरिड अवे हो गए तो आप परेशान हो सकते हैं। लेकिन अगर आपने हार्ट और माइंड का बैलेंस रखा या फिर थोड़ा सा लॉजिकली चीज़ों को डील किया तो पर्सनल फ्रंट आपका ज़्यादा अच्छा जाएगा। क्योंकि देखिए नाइट ऑफ माइकल का कार्ड है और नाइट ऑफ माइकल कहीं you know किसी इंसान को या एक ह्यूमन बीइंग को भी रेफ़र करते हैं। तो कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान जिनकी अगेन जो अगेन बहुत इम्पल्सिव हैं या फिर बहुत लॉजिकल हैं, इंटेलेक्चुअल हैं, उनके साथ आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है। कुछ के लिए हो सकता है कि इस वीक ऐसा कोई इंसान आपकी लाइफ में आ रहा है, कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि ऑलरेडी कोई ऐसा इंसान है, उनके साथ फिर से मैं कहूँगी आप ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं। तो ओवरऑल ये वीक न्यूट्रल रहता हुआ दिख रहा है। पर्सनल फ्रंट में क्योंकि सोर्ड का कार्ड है और सडन चेंजेस की भी बात करता है तो कुछ इस तरीके के चेंजेस रह सकते हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए स्ट्रेंथनिंग बॉन्ड्स का कार्ड है और ये ज़्यादा मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। और क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो मैं स्पेसिफिकली नहीं बोल सकती, लेकिन इस कार्ड के हिसाब से आपके लिए यही मैसेज है कि अपने रिलेशनशिप्स को बेहतर करें। कितनी बारी हम बाकी चीज़ों पे फोकस करने पे इतना ज़्यादा अटेंशन देते हैं कि हम अपने पर्सनल कनेक्शंस या फिर जो भी लोग हमारे लिए इम्पॉर्टेंट हैं उनको इग्नोर करते हैं, उनको निगलेक्ट करते हैं। तो ऐसा अगर आपको भी बहुत टाइम से लग रहा है, इस वीक थोड़ा सा ज़रूर आप टाइम निकालें अपने रिलेशनशिप्स के लिए, स्पेशली जो आपको बहुत मैटर करते हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Aries आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए Taurus आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ माइकल। और इस कार्ड को अगर मैं लिटरली रीड करूं तो इसमें लिखा हुआ है it will all get better if you just make that decision, if you just make that choice. और देखिए इस कार्ड के हिसाब से अगेन हम देखें तो हो सकता है कि आपके प्रोफेशनल फ्रंट में कोई ऐसी सिचुएशन है, कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस हैं जहाँ पे आप बहुत स्टक महसूस कर रहे हैं। आपको ऐसे लग सकता है कि ना तो चीज़ें आगे बढ़ रही हैं ना ही पीछे जा रही हैं। और इसका रूट कॉज अगर आप जानने की कोशिश करें तो कहीं आप डिसीजन चॉइस नहीं ले पा रहे हैं, कुछ एक्शन इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है, आप नहीं ले रहे हैं। बहुत सारे चांसेस हो सकते हैं कि आप चीज़ों को अनदेखा कर रहे हैं, अनसुना कर रहे हैं। अब देखिए सबके लिए डिफरेंट रीजंस रहेंगे, लेकिन कार्ड के हिसाब से कभी-कभी होता है ना, हमें ऐसे लगता है कि खामखा हम पंगे में ना पड़ जाएं, या फिर जब हम डिसीजन और चॉइस अवॉइड कर रहे होते हैं हमें लगता है कि हम किसी प्रॉब्लमेटिक सिचुएशन से अपने आप को दूर कर रहे हैं, या you know हम इतने श्योर नहीं होते हैं। अगेन बहुत सारे रीजंस रह सकते हैं, लेकिन यहाँ पर ये कार्ड कहता है जो भी रीज़न रहे, इनफैक्ट जितना भी डिफ़िकल्ट हो डिसीजन लेना, चॉइस लेना, एक्शन इनिशिएटिव लेना, जब तक आप ये नहीं करेंगे तब तक जो भी इश्यूज मसले हैं या फिर मैं कहूँगी जो भी स्टक एनर्जीज हैं, आप इससे बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो फिर से कहूँगी जितना भी डिफ़िकल्ट हो डिसीजन और चॉइस ज़रूर लें, क्योंकि जब तक हम डिसीजन चॉइस नहीं लेते हैं, एक्शन इनिशिएटिव्स नहीं लेते हैं, हम उसी सिचुएशन में रहते हैं और फिर बैक एंड पे जो भी इशू मसला होता है वो बढ़ता रहता है जिसे हम नहीं देख पा रहे होते हैं। एक दिन आता है वो इतने बड़े हो जाते हैं कि फिर हम उनको इग्नोर नहीं कर पाते हैं और बहुत परेशान होते हैं। तो नटशेल में देखिए चीज़ों को अनदेखा ना करें, अनसुना ना करें। ट्रस्ट मी, ये किसी भी लेवल पे आपके किसी भी प्रॉब्लम को सॉल्व नहीं कर रहा है, आपको फीलिंग ज़रूर हो सकती है। तो इस भ्रम से भी खुद को बाहर निकालें और जो भी डिसीजन चॉइस लेने की ज़रूरत है, एक्शन इनिशिएटिव लेने की ज़रूरत है, जितना भी डिफ़िकल्ट हो उसको ज़रूर लें। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए टेन ऑफ एरियल का कार्ड है। और देखिए ये कार्ड कहीं फैमिली की बात करता है, लव्ड वंस, क्लोज वंस की बात करता है, उनके साथ इंजॉय करने की बात करता है, उनके साथ ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग भी करने की बात करता है। और पर्सनल फ्रंट में कुछ ऐसा ही रहता हुआ दिख रहा है। I don't know इस कार्ड को आप कितना देख पा रहे हैं। इस कार्ड में यहाँ पर कैफ़े लिखा हुआ है और यहाँ पे दो लेडीज़ आपस में बातचीत कर रही हैं, कॉफ़ी पी रही हैं और दो बच्चे भी हैं जो खेल रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी कि पर्सनल फ्रंट में या तो लिटरली कोई सेलिब्रेशन हो रही है, या आप प्लान कर रहे हैं। ये सेलिब्रेशन सबके लिए डिफर करेगी, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है फ्रेंड्स के साथ किसी भी तरीके का रीयूनियन या तो हो रहा है या आप चाह रहे हैं या आप प्लान कर रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपकी फैमिली में या एक्सटेंडेड फैमिली में या फिर किसी भी लव्ड वन की फैमिली में शादी है, एंगेजमेंट है और उसकी तैयारी आप कर रहे हैं, उसी से रिलेटेड एक प्लानिंग आपके मन में चल रही है, या फिर इसी से ही रिलेटेड आप अपने लव्ड वन से ज़्यादा मिल रहे हैं। अब देखिए, जो भी चीज़ें मेरे माइंड में आ रही हैं मैं आपको कह रही हूँ। नटशेल में फिर से अगर मैं आपको बताऊँ तो ये card loved ones, close ones के साथ इंजॉय करने की बात करता है, ज़्यादा इंटरेक्शंस करने की बात करता है, ज़्यादा बातचीत करने की बात बात करता है। और ये बातचीत का कोई बहुत कॉन्क्रीट, प्रैक्टिकल, रियलिस्टिक मुद्दा नहीं है, सिर्फ फन, मज़ा, मस्ती मुद्दा इस वीक आपके पर्सनल फ्रंट में रह रहा है। और फिर से कहूँगी, जो भी हो रहा है आप इंजॉय कर रहे हैं, आप काफ़ी खुश रहते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए शाइन का कार्ड है और इस कार्ड का मैसेज आपके लिए यही है कि जो भी आपकी लाइफ में हो रहा है, पर्सनल फ्रंट या फिर प्रोफेशनल फ्रंट, कैसे आप चीज़ों को एंजॉय कर सकते हैं, कैसे you know आप अपने आप को खुश रख सकते हैं, आप उस पर फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Libra साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था Taurus आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए जेमिनीज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टू ऑफ प्रोफाइल और ये कार्ड कहीं लव, फीलिंग्स, इमोशंस और रिलेशनशिप्स की बात करता है और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है, थोड़ा थोड़ा सबके लिए डिफर करेगा। ओवरऑल के लिए ये कार्ड कहता है कि जो भी लोग आपके साथ काम करते हैं, आपके लिए काम करते हैं, उनके साथ आपका रिलेशनशिप या तो बेहतर हो रहा है या फिर कैसे बेहतर हो आप उस पर फोकस कर रहे हैं, या कोई इवेंट है, कोई you know celebration celebration तो खैर प्रोफेशनल फ्रंट में नहीं होती है, लेकिन फिर भी होता है ना कभी-कभी हमने कुछ अचीव किया या फिर हमारे कोलीग कोवर्कर ने कुछ अचीव किया और वो हमें पार्टी दे रहे हैं, तो इस तरीके की एनर्जीज भी रह सकती हैं। अगेन देखिए, इस तरीके की सेलिब्रेशन हो रही है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, आप अपने कोवर्कर्स, कोलीग से कनेक्ट कर रहे हैं और हो सकता है कि पर्सनल बातचीत हो रही है, पर्सनल लेवल पे कनेक्ट कर रहे हैं। और अगर पर्सनल लेवल पे नहीं भी कनेक्ट कर रहे हैं तो कहीं you know बहुत एक स्ट्रॉन्ग रिलेशनशिप किसी खास इंसान के साथ या फिर ओवरऑल लोगों के साथ प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है और बहुत एक कोऑपरेटिव, सपोर्टिव सी एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आपके वर्क फ्रंट में कोई इंसान है जिनकी तरफ आप अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर वो आपकी तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं। और यहाँ पे ज़रूरी नहीं है कि रोमांटिक you know attraction है। कुछ के लिए रोमांटिक अट्रैक्शन भी हो सकती है, नहीं तो अदरवाइज भी होता है ना, किसी इंसान के साथ मिलते ही हमें लगता है कि पता नहीं कितना पुराना कनेक्शन है, जैसे पता नहीं किस लेवल पे हम कनेक्ट कर रहे हैं और हमें बड़ी अच्छी फीलिंग होती है, हम हार्ट टू हार्ट उनके साथ अपने बातें कर सकते हैं विदाउट फियर ऑफ जजमेंट। तो पर्सनल सॉरी प्रोफेशनल फ्रंट में इस तरीके की एनर्जीज किसी भी लेवल पे रह सकती हैं। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो बहुत स्पेसिफिकली मैं नहीं बता सकती, लेकिन फिर से कहूँगी इसी तरीके की एनर्जीज रहेंगी। थोड़ा बहुत ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग भी कुलीग्स कोवर्कर्स के साथ किसी भी लेवल पे रह सकता है। ओवरऑल आप इंजॉय करते हुए दिख रहे हैं, आप हैप्पी रहते हुए दिख रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए फाइव ऑफ राफेल का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स में कहीं चीज़ों को लेकर इमोशनल हो रहे हैं, सेंटिमेंटल हो रहे हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में हमने देखा कि you know ये इमोशंस हैप्पी इमोशंस हैं, हैप्पी एक एनर्जीज हैं, लेकिन पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ का अफसोस रहता हुआ दिख रहा है, किसी चीज़ को लेकर थोड़ा सा रिग्रेट करते हुए दिख रहे हैं। और यहाँ पे ये कार्ड आपको यही कह रहा है कि आप इस रिग्रेट को रिलीज़ करें और जो भी चीज़ें आपके हिसाब से नहीं चल रही हैं आप उन पे ना फोकस करें। इनफैक्ट बहुत सारी ऐसी अपॉर्चुनिटीज़ भी आपको दिखेंगी। और देखिए ये तभी हमें दिखती हैं जब हम अपने माइंडसेट को चेंज करते हैं, जब थोड़ा सा हम अपनी एनर्जीज़ में शिफ्ट लेकर आते हैं। मैंने हमेशा आप लोगों को कहा है वीडियोस में कि हम लोग एनर्जी बीइंग्स हैं, जिस चीज़ पे फोकस करते हैं ना वही चीज़ मल्टीप्लाई होती रहती है। और जब कोई भी चीज़ हमारे हिसाब से नहीं होती, हम रिग्रेट करते हैं, हमें अफसोस होता है या परेशान होते हैं, तो वही एनर्जी हम क्रिएट करने लगते हैं और वैसी ही चीज़ें हम यूनिवर्स से अट्रैक्ट करने लगते हैं। तो फिर से देखिए पर्सनल फ्रंट में कहीं एक मायूसी वाली, रिग्रेट वाली, थोड़ी सी उदासी वाली, थोड़ी सी परेशानी वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। अब इस चीज़ को सुन के बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, क्योंकि मैंने ये बिल्कुल भी नहीं कहा कि कोई परेशानी रह रही है। हाँ, हो सकता है कि आपके हिसाब से कोई चीज़ ना चल रही हो, और ऐसा तो पॉसिबल ही नहीं है जेमिनीज कि हमेशा ही हमारे हिसाब से चीज़ें रहें। तो जब बोलते हैं ना हमारे हिसाब से नहीं हो रही, तो यूनिवर्स के हिसाब से हो रही होती हैं, और जब हमारे हिसाब से नहीं हो रही होती तो हमें बिल्कुल भी परेशान नहीं होना चाहिए, क्योंकि यूनिवर्स के हिसाब से जब भी चीज़ें होती हैं तो हमारे लिए बहुत ही बेहतर एक चीज़ें आ रही होती हैं या फिर एनर्जीज रह रही होती हैं। तो नटशेल में अपनी एनर्जीज़ को शिफ्ट करें, जो चीज़ें अच्छी हैं आपके पर्सनल फ्रंट में उस पर फोकस करें एंड एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रखें। ऐसा करेंगे तो जो भी अपॉर्चुनिटीज़ हैं या फिर मैं कहूँगी अच्छी चीज़ें हैं उनको देख भी पाएंगे, अच्छी एनर्जीज़ में वाइब्रेट भी कर पाएंगे और यूनिवर्स से भी अच्छी एनर्जीज़ अट्रैक्ट कर पाएंगे। तो इस चीज़ का आप पर्सनल फ्रंट में खास ख्याल रखें। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए नर्चर का कार्ड है, और ये कार्ड कहता है कि कैसे आप खुद को कंफर्टेबल रख सकते हैं, कैसे आप खुद को लव कर सकते हैं, यानी कि self love, self care, self respect practice कर सकते हैं, उस पर आप ज़रूर फोकस करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए एक्वेरियस साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of indigo blue इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था जेमिनीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैंसेरियंस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ गैब्रियल और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में बहुत ही एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट रहता हुआ दिख रहा है और बहुत करेजियसली, बहुत बोल्डली आप चीज़ों को डील भी करते हुए दिख रहे हैं। किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, किसी भी चीज़ से परेशान नहीं हो रहे हैं। और देखिए इसका मतलब ये नहीं है कि कोई परेशानी है। होता है ना कभी-कभी हम एक ऐसी एनर्जी में होते हैं जहाँ पे हमें लगता है कि कोई चीज़ हमें रोक नहीं सकती। अब जो भी चीज़ हमारे सामने आ गई ना, हम उसको ओवरकम कर ही लेंगे और जो हमारा गोल है, हमारा मकसद है, उसको हम अचीव कर ही लेंगे। तो कहीं इस तरीके की एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस खुद पे या जो भी काम आप कर रहे हैं उस पे, जिन गॉड को आप मानते हैं उन पे रहता हुआ दिख रहा है। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई इंसान है इसी तरीके की एनर्जीज़ के, उनसे आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है, ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं और उनकी वजह से कहीं आप भी ऐसा फील करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि वो आपको बहुत मोटिवेट कर रहे हैं आपके गोल को अचीव करने के लिए, या फिर खुद से ही आप अपने गोल को अचीव करने के लिए बहुत मोटिवेटेड रहते हुए दिख रहे हैं। ओवरऑल ये वीक प्रोफेशनल फ्रंट से रिलेटेड काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए द मैजिशियन का कार्ड है। तो दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड्स बहुत ही अच्छे हैं कैंसेरियंस, और इनके हिसाब से अगर हम देखें तो ये वीक आप लोगों के लिए ठीक-ठाक या फिर बढ़िया रहता हुआ दिख रहा है। मैजिशियन का कार्ड अगर हम ओवरऑल के लिए देखें तो मैजिकल एनर्जीज की बात करता है और कुछ ऐसा ही आपके पर्सनल फ्रंट में रह सकता है। अब मैं ये नहीं कह रही हूँ कि किसी भी तरीके का मैजिक मिराकल हो रहा है, क्योंकि देखिए मैजिक मिराकल होगा या नहीं होगा ये डिपेंड करेगा कि आप कितना मैजिक और मिराकल में बिलीव करते हैं। क्योंकि कितनी बारी हमारी लाइफ में बड़ी अच्छी अच्छी चीज़ें होती हैं, लेकिन जब हम रिसेप्टिव नहीं होते हैं या फिर हम इन चीज़ों में बिलीव नहीं करते हैं तो हमारे सामने होते हुए भी ना तो हम उनको देख पाते हैं और ना ही हम अवेल कर पाते हैं। तो देखिए आप कितना एक्सपीरियंस कर रहे हैं ये आपके माइंडसेट पे डिपेंड करेगा, लेकिन एक्सटर्नल फ्रंट में ज़रूर you know कुछ ऐसी चीज़ें रह सकती हैं जिनकी आपने उम्मीद नहीं करी थी, जो आपको, जो आप नहीं एक्सपेक्ट कर रहे थे, और कहीं पॉजिटिव ही तरीके से ये चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट में भी कहीं बहुत ज़बरदस्त एक कॉन्फिडेंस रहता हुआ दिख रहा है और इसी कॉन्फिडेंस के साथ, इसी you know self assurity के साथ आप चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं एंड आपको पॉजिटिव आउटकम, पॉजिटिव रिजल्ट भी मिलते हुए दिख रहे हैं। थोड़ा सा हो सकता है कि आप चीज़ों को मैनिपुलेट करें या फिर डिप्लोमेटिकली डील करना चाहें। और देखिए, जब तक ये मैनिपुलेशन, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को डील करना हेल्दी होता है, when I से हेल्दी मतलब आपके मोटिव्स, इंटेंशंस ठीक हैं, कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपको लगे कि भाई इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक नहीं हैं तो चेक करके करेक्ट करें। और हो सकता है कुछ के लिए कोई इंसान ऐसी एनर्जीज़ के हैं, यानी कि बहुत स्मार्ट हैं, मैनिपुलेटिव हैं, डिप्लोमेटिकली चीज़ों को हैंडल करते हैं, उनसे आपकी ज़्यादा इंटरेक्शन हो रही है, बातचीत हो रही है। और इस सिनेरियो में भी देखिए, जब तक आपको लगे कि उनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक हैं, कोई बात नहीं, लेकिन ज़रा सा भी आपको लगे कि भाई उनके इंटेंशंस, मोटिव्स ठीक नहीं हैं, तो इस चीज़ को चेक करके करेक्ट करें। ओवरऑल देखिए, दोनों ही फ्रंट्स काफ़ी अच्छे रहते हुए दिख रहे हैं और दोनों ही फ्रंट्स में कहीं बहुत ज़बरदस्त कॉन्फिडेंस, सेल्फ एश्योरिटी जो भी आप कर रहे हैं उसी से रिलेटेड रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए, कहीं प्रोफेशनल फ्रंट में कुछ रिस्क आप लेना चाह रहे हैं या फिर ले रहे हैं, एंड पर्सनल फ्रंट में मैजिशियन का कार्ड एक और चीज़ आपको याद दिलाता है कि जो भी आप चाहते हैं आपके पास पावर है उसको मैनिफेस्ट करने की। अगेन देखिए, यहाँ पर उस पावर को आप तभी यूज़ कर पाएंगे जब आप उसको लेकर अवेयर होंगे या फिर उसको लेकर एक रियलाइजेशन होगी। तो यस, पर्सनल फ्रंट में कहीं मैजिकल सी एनर्जीज रहेंगी। अगेन इसका मतलब ये नहीं है कि कोई जादू टोना हो रहा है, बट येस you know जो आप चाहते हैं उसको मैनिफेस्ट कर पाएंगे, उसी से रिलेटेड एक कंड्यूसिव एनर्जीज आपके लिए रहेंगी। इक्का दुक्का के लिए हो सकता है कोई मिराकल भी हो रहा है, दूसरों के लिए सिचुएशन सर्कमस्टांसेस बड़े फेवरेबल होंगे, कंड्यूसिव होंगे, जो भी आपका गोल है, जो भी आपका मकसद है उसके लिए। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से आप लोगों के लिए हीलिंग बिगिंस का कार्ड है। ऑब्वियसली दोनों ही फ्रंट्स के लिए बहुत ही ब्यूटीफुल एनर्जीज हैं। तो जो भी चीज़ आपको पीछे हर्ट कर रही थी, परेशान कर रही थी, उसमें से इस वीक आप बाहर निकलते हुए दिख रहे हैं, उसी की किसी लेवल पे हीलिंग शुरू होती हुई दिख रही है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Cancer साइन का कार्ड है और इसके हिसाब से वाइट कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा मंडे। तो ये था कैंसेरियंस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लियोज आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं।
तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है सॉल्यूशंस। तो देखिए, सबसे पहले अगर हम लिटरल मीनिंग सॉल्यूशंस का देखें तो ये कार्ड यही कहता है कि जो भी इशू, जो भी प्रॉब्लम अगर आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में फेस कर रहे हैं तो प्रॉब्लम से अपने अटेंशन को हटा के सॉल्यूशन पे फोकस करें। और कहीं कुछ के लिए हो सकता है कि आप ऐसी ही एनर्जीज़ में हैं जहाँ पे छोटे-मोटे इश्यूज़ चल रहे हैं और आप सोल्यूशन पे फोकस कर रहे हैं कि कैसे आप इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। ओवरऑल के लिए देखिए, ये कार्ड कहता है कि थोड़ा सा सब्र रखना पड़ेगा, थोड़ी सी पेशेंस रखनी पड़ेगी। अगर आप इम्पल्सिव होंगे, जल्दबाजी करेंगे तो चीज़ों को ख़राब कर सकते हैं या फिर चीज़ें ख़राब हो सकती हैं। तो इत्मीनान रखने की ज़रूरत है। और अगर किसी भी आउटकम का आप वेट कर रहे हैं इस वीक तो मुझे नहीं लगता कि इस वीक मिलेगा। अगेन देखिए, मैं ये नहीं कह रही कि आपको पॉजिटिव आउटकम नहीं मिलेगा, डेफिनेटली मिल सकता है, लेकिन थोड़ा सा डिले हो सकता है या फिर नेक्स्ट वीक मिल सकता है। इस वीक फिर से मैं कहूँगी सब्र, पेशेंस, इत्मीनान रखने की ज़रूरत है। कैसे एक पीस आप मेंटेन कर सकते हैं उस पर फोकस करें। कोई चीज़ अगर थोड़ा सा भी किसी भी लेवल पे आपको परेशान कर रही है तो आपने उस परेशानी से फिर से मैं कहूँगी अपने फोकस को हटा के कैसे you know आप उसको सॉल्व कर सकते हैं या फिर अपने लिए एक पीस मेंटेन कर सकते हैं, उस पर फोकस करें। क्योंकि देखिए, जब भी हम परेशान होते हैं ना तो माइंड इतनी तेज़ी से चलना शुरू हो जाता है कि फिर हमें उस चीज़ का सल्यूशन ही नहीं मिलता और हम ऑटोमेटिकली ही प्रॉब्लम पे फोकस करना शुरू कर देते हैं और कहीं फिर ये रेस्टलेसनेस, एंजाइटी बढ़नी शुरू हो जाती है और और ज़्यादा हम जो भी उसका सल्यूशन होता है या फिर जो भी तरीके से हम उसको सॉल्व कर सकते हैं उससे अपने आप को बहुत बहुत दूर कर लेते हैं। हमें लगता है कि हम चीज़ों को ठीक कर रहे हैं लेकिन एक्चुअली में चीज़ें ख़राब हो रही होती हैं। तो इस चीज़ का ख्याल रखें और थोड़ा सा अगर आप मेंटली खुद को प्रिपेयर कर लेंगे कि भाई टाइम लग सकता है और बिल्कुल भी इम्पल्सिव नहीं होना है, रेस्टलेसनेस नहीं होने देनी है, तो वैसे ही आप चीज़ों को सॉल्व कर लेंगे, वैसे ही चीज़ें ठीक हो जाएंगी। तो इन सब चीज़ों का ख्याल आप पर्सनल फ्रंट में, सॉरी प्रोफेशनल फ्रंट में ज़रूर रखें। अगेन देखिए, solutions is not a negative card. ये कार्ड ये नहीं कह रहा है कि कुछ इश्यूज रहेंगे, कुछ मसले रहेंगे या कोई चीज़ ख़राब रहेगी। ये कार्ड सिर्फ ये कह रहा है कि जो भी इश्यूज मसले पहले से ही हैं उनको थोड़ा सा टाइम लगेगा ठीक होने में। फिर से कहूँगी, कोई भी चीज़ के आउटकम का आप या फिर रिजल्ट का वेट कर रहे हैं तो इस वीक शायद नहीं मिलेगा। और कैसे आप पीस मेंटेन करें उस पर फोकस करें, या फिर आप पीस मेंटेन करेंगे तो आप ज़्यादा you know इस वीक को बेहतर कर पाएंगे और जो भी आपका गोल है उसको आप अच्छे से अचीव कर पाएंगे। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ एरियल का कार्ड है।
Very very beautiful card. अगर आप देख पा रहे हैं पिंक कलर है, पीछे रेनबो है और जो भी फिगर है वो वाइट कलर के हॉर्स में बैठी हुई है। वाइट कलर कहीं you know imagination को रिप्रेजेंट करता है, कहीं सुकून को भी रिप्रेजेंट करता है, हैप्पीनेस जॉय को भी रिप्रेजेंट करता है। तो ओवरऑल के लिए पर्सनल फ्रंट में कोई भी विश, कोई भी डिज़ायर आपकी बहुत टाइम से थी या फिर कोई भी गोल था वो किसी लेवल पे अचीव होता हुआ दिख रहा है, उसको आप एंजॉय करते हुए दिख रहे हैं। जो भी आसपास आपके ब्यूटीफुल चीज़ें हैं आप उन पे फोकस करते हुए दिख रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप अपने घर को रेनोवेट कर रहे हैं, ब्यूटीफाई कर रहे हैं, या फिर किसी भी लाइफ के एरिया को, वो एक्सटर्नल फ्रंट हो सकता है, टैंजिबल चीज़ हो सकती है या फिर इनटैंजिबल चीज़ हो सकती है, उसको ब्यूटीफाई करने पे फोकस कर रहे हैं। All in all personal front काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है और प्रोफेशनल फ्रंट में भी कोई इशू, कोई मसला नहीं रह रहा है। बट जो चीज़ें हैं उनको आप कैसे डील करते हैं उस पर डिटरमिन करेगा कि आप किस तरीके से इस, इस वीक को प्रोफेशनल फ्रंट में शेप अप करेंगे। अदरवाइज़ ये वीक ठीक ठाक रहता हुआ दिख रहा है। और फिर से कहूँगी पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस है आप लोगों के लिए वेल डिजर्व्ड रिवॉर्ड का कार्ड है। तो देखिए इस कार्ड ने तो सब चीज़ को सम अप कर दिया। जो भी रिवॉर्ड आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, जो भी एक पॉजिटिव रिजल्ट आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, आपको डेफिनेटली मिलेगा। इस वीक नहीं मिला तो नेक्स्ट वीक मिलेगा, लेकिन जो भी एफर्ट आपने किया है, हार्ड वर्क आपने किया है, वो आपका वेस्ट नहीं जाएगा। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Leo साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ येलो इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे। तो ये था लियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए वर्गोस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है पेज ऑफ माइकल। और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले रह सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के परेशान नहीं होना है, क्योंकि मैंने बड़ा जोर देकर कहा छोटे मोटे इश्यूज, छोटे मोटे मसले। अब ये लाइफ है, ये तो पॉसिबल ही नहीं है कि कभी भी कुछ भी इशू मसला ना रहे। और ये कार्ड कहता है कि अगर आप थोड़ा सा भी इमोशनल हुए, सेंटिमेंटल हुए, चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, सिचुएशंस को लेकर, तो फिर आप बहुत परेशान होंगे। लेकिन वहीं अगर आपने बहुत लॉजिकली चीज़ों को डील किया, माइंड से चीज़ों को डील किया, प्रॉपर स्ट्रेटेजी बनाई, तो बहुत ईजिली इन इश्यूज़, इन मसलों को आप ओवरकम कर पाएंगे। और देखिए दूसरी चीज़ ये कार्ड कहता है कि आपने हर पेपर वर्क को या जो भी डॉक्यूमेंट्स पे आप साइन कर रहे हैं अच्छे से उनको रीड करना है।
आपने एक you know blind trust के साथ चीज़ों को नहीं करना है। अब देखिए, मैं ये नहीं कह रही कि आप हर इंसान पे डाउट करना शुरू कर दें, ऐसा करेंगे तो लाइफ बड़ी डिफ़िकल्ट हो जाएगी। बट येस, जिस भी चीज़ पे इंसान पे डाउट है उसको लेकर थोड़े से केयरफुल रहें। और फिर से कहूँगी, कोई भी पेपर पे आप साइन कर रहे हैं तो उसको अच्छे से रीड कर लें, चाहे फिर you know बहुत ही ट्रस्टवर्दी इंसान के थ्रू ही वो पेपर्स क्यों ना आ रहे हों। अदरवाइज़ ठीक ठाक रहेगा ये वीक, क्योंकि page of Michael is not a negative card, but yes छोटे मोटे इश्यूज मसले की बात करता है और साथ ही साथ कहता है कि अगर माइंड से चीज़ों को डील किया तो आसानी से ओवरकम कर लेंगे। तो इस चीज़ का ख्याल रखेंगे, ये वीक आपका ठीक ठाक जाएगा। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए क्वीन ऑफ राफेल का कार्ड है और ये कार्ड कहता है कि आप चीज़ों को लेकर बहुत इमोशनल, बहुत सेंटिमेंटल हो रहे हैं। अब देखिए, इमोशन, सेंटिमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं और यही हमें कहीं एनिमल से, बाकी लिविंग बीइंग से डिफर, डिफर भी करते हैं। लेकिन एट द सेम टाइम जब हम ओवर इमोशनल हो जाते हैं तब फिर हम सोच नहीं पाते हैं अच्छे से, कहीं you know हमारी बुद्धि भी उतनी अच्छे तरीके से काम नहीं करती, हम रॉन्ग डिसीजंस, रॉन्ग चॉइसेस लेते हैं, उस टाइम नहीं देख पाते हैं, लेकिन फिर बाद में परेशान होते हैं। और दूसरी बात देखिए, कोई चीज़ चाहे जितनी भी अच्छी हो, जब वो ज़रूरत से ज़्यादा होती है ना तो हमें परेशान करती है। और मैं हमेशा आप लोगों को खाने का एग्जाम्पल देती हूँ, जैसे खाने में नमक बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है। कहते हैं कि भाई बाकी मसाले थोड़े कम ज़्यादा हो जाएं चल जाता है, लेकिन नमक अगर सही मात्रा में ना हो तो खाने का स्वाद नहीं आता। मैंने बहुत ज़्यादा you know आपको क्लियरली बोला कि सही मात्रा में ना हो, और यही नमक अगर ज़रूरत से ज़्यादा हो जाता है तो खाना जितना भी टेस्टी बना हो वो खाना ख़राब हो जाता है। तो इसी तरीके से फिर से मैं कहूँगी इमोशंस, फीलिंग्स, सेंटिमेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत ज़रूरी होते हैं। लेकिन जब हम चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर ओवर इमोशनल हो जाते हैं तो कहीं हम सेल्फ लव नहीं प्रैक्टिस कर पाते हैं, सेल्फ केयर, सेल्फ रिस्पेक्ट पे हम नहीं फोकस देते हैं, और फिर सामने वाला हमें फॉर ग्रांटेड लेता है या फिर हमें उस तरीके से वैल्यू नहीं करता है और हम बहुत बहुत परेशान होते हैं। यहाँ पर मैं ये नहीं कह रही कि ऐसा ही कुछ आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है, लेकिन कहीं इस चीज़ का ख्याल रखना बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कोई भी काम आप करते हैं ना, आपको तुरंत उसका रिजल्ट नहीं मिलता है, एट टाइम्स बड़े टाइम बाद मिलता है और उस टाइम हम नहीं रियलाइज़ कर पाते हैं। ये जो self love, self care, self respect को हम इग्नोर कर रहे हैं, इसकी वजह से कितनी बड़ी प्रॉब्लम्स आगे चल के हो सकती हैं। और अदरवाइज़ भी देखिए, अगर आप इन्हीं इमोशंस, फीलिंग्स की वजह से किसी भी जगह पे सिचुएशन, इंसान को क्लिंग लेकर क्लिंगी हो रहे हैं ओवर अटैच हो रहे हैं तो उससे भी इश्यूज मसले होंगे। नटशेल में थोड़ा सा हार्ट और माइंड का बैलेंस अगर आप पर्सनल फ्रंट में रखते हैं तो आपका पर्सनल फ्रंट अच्छा जाएगा, नहीं तो आप परेशान होंगे, तो इस चीज़ का ख्याल रखें। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए डे ड्रीम्स एंड डिसीजंस का कार्ड है। और देखिए ये ज़्यादा मुझे पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है। बहुत क्लियरली ये कार्ड कहता है ख्वाबों की दुनिया में रह रहे हैं, कहीं प्रैक्टिकल रियलिस्टिक एस्पेक्ट मिसिंग रहता हुआ दिख रहा है। और पर्सनल फ्रंट में कहीं क्वीन ऑफ राफेल का कार्ड भी इसी चीज़ को ही बात करता है। तो देखिए यहाँ पर आपके लिए गाइडेंस का कार्ड आपको यही मैसेज दे रहा है कि आप ख्वाब देखें, बहुत अच्छी बात है, आप विजन क्रिएट करें, अगेन बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर आप राइट एक्शन इनिशिएटिव इन्हीं सब चीज़ों से रिलेटेड नहीं लेंगे तो फिर आपके ख्वाब पूरे नहीं होंगे, आपके ड्रीम्स रियलिटी में नहीं कन्वर्ट होंगे। तो इस चीज़ का भी ख्याल आपने इस वीक ज़रूर लेना है, रखना है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Gemini साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल शेड्स ऑफ ग्रीन इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेगा एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए लिब्राज आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द मून। द मून का कार्ड Tarot में कहीं अंधेरे की बात करता है और हम सब जानते हैं जब अंधेरा होता है और स्पेशली हम किसी अनजान जगह में हों तो डर लगता है, एक इनसिक्योरिटी महसूस होती है और हमें समझ में नहीं आता कि अब हम क्या करें। और कुछ ऐसा ही इस वीक स्पेसिफिकली आप अपने प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर सकते हैं। अब देखिए इस चीज़ को सुन के आपने परेशान नहीं होना, क्योंकि मैंने बिल्कुल भी आपको ये नहीं कहा कि कुछ इशू मसला हो रहा है। Most of the times external front में कोई बड़ी प्रॉब्लम नहीं होती है, छोटी मोटी सी चीज़ें हमारे हिसाब से ना चल रहे हों, छोटे मोटे से इश्यूज मसले हों, हमारा माइंड उनको लेकर इतना you know एक कन्फ्यूजन क्रिएट करता है या फिर हम इतना एक फियर इनसिक्योरिटी महसूस करना शुरू कर देते हैं, एक वर्स्ट आउटकम अपने माइंड में इमेजिन करना शुरू कर देते हैं, उसको रियल मान के हम खुद को टॉर्चर करते हैं, खुद को परेशान करते हैं। तो यहाँ पर देखिए मैं आपको यही कहना चाह रही हूँ कि जो भी चीज़ को लेकर अगर प्रोफेशनल फ्रंट में एक कन्फ्यूजन आप महसूस कर रहे हैं, फियर महसूस कर रहे हैं, तो उसका रूट कॉज अगर आप जानने की कोशिश करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ ये होगा कि आपको क्लैरिटी नहीं हो पा रही है, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आप इस सिचुएशन में क्या करें, आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। तो देखिए अंधेरे में अगर हमने उस फियर को ओवरकम करना है तो हम क्या करते हैं, हम रोशनी जलाते हैं, हम बल्ब जलाते हैं और एकदम से सब चीज़ हमें दिखनी शुरू हो जाती है, हम बेटर फील करते हैं। इसी तरीके से रियल लाइफ में कोई भी सिचुएशन में जब हम डायरेक्शनलेस फील कर रहे हैं, कन्फ्यूजन, फियर, इनसिक्योरिटी है, तो हमने और जानकारी हासिल करनी है, हमने उसी से ही रिलेटेड और नॉलेज गेन करनी है कि भाई कैसे हम इस चीज़ को ठीक कर सकते हैं, कैसे क्लैरिटी ला सकते हैं, क्योंकि अंधेरे को कोई चीज़ काटती है तो वो रोशनी, और इसी तरीके से रियल लाइफ में कंफ्यूजन या फिर किसी भी तरीके का अंधेरा हो उसको नॉलेज उसका हल होता है। तो नॉलेज गेन करें। और दूसरी बात देखिए, एक मरते हुए इंसान ने अपने डेथ बेड में कहा कि अगर मैं पीछे मुड़कर देखूं तो जितने भी मेरे फियर थे वो बेबुनियाद थे, जिनका कोई बेस नहीं था, जिनकी वजह से बहुत कुछ करना चाहता था नहीं कर पाया, बहुत कुछ नहीं करना चाहता था करा। तो यहाँ पे देखिए मैं आपको यही बोल रही हूँ कि अगर आप और ज़्यादा अपने फियर के डिटेल में जाएंगे तो आपको रियलाइज़ होगा कि भाई ये जो फियर है ये सिर्फ और सिर्फ एक थॉट है, ये रियलिटी नहीं है। और इस चीज़ की भी एक रियलाइजेशन आप रखेंगे, इस चीज़ को भी अंडरस्टैंड करेंगे तो इस वीक को आप बहुत बेहतर कर पाएंगे। नहीं तो फिर देखिए फियर पे फोकस करते रहेंगे, फियर बढ़ता रहेगा और बिना किसी बात के आप परेशान होते रहेंगे। तो इन चीज़ों का ख्याल रखें, फियर को क्वेश्चन करें। फियर सिर्फ और सिर्फ एक थॉट है, रियलिटी नहीं है। हो सकता है कि छोटे-मोटे इश्यूज चल रहे हैं आपके प्रोफेशनल फ्रंट में, लेकिन उसको लेकर आपका माइंड इतना हो सकता है बड़ा बना रहा हो कि आप परेशान हो रहे हो। और इस चीज़ को फिर से कहूँगी, चेक करके करेक्ट करेंगे तो आप बहुत बेहतर फील करेंगे, चीज़ों को भी आप रिजॉल्व कर पाएंगे पॉजिटिवली। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एस ऑफ राफेल का कार्ड है, वेरी वेरी पॉजिटिव कार्ड। ये कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन की बात करता है एंड किसी लेवल पे किसी तरीके से एक नई बिगनिंग की भी बात करता है। अब देखिए यहाँ पे source of happiness materialistic tangible चीज़ें, मनी, पैसा, कंफर्ट नहीं रहता हुआ दिख रहा है। सोर्स ऑफ हैप्पीनेस रिलेशनशिप रहता हुआ दिख रहा है। और किसी भी चीज़ के लिए जब हम बहुत पैशनेट होते हैं, वो लिविंग बीइंग हो या फिर नॉन लिविंग थिंग हो, और उससे रिलेटेड जब चीज़ें ठीक हो रही होती हैं, हमारे हिसाब से हो रही होती हैं, तो जो खुशी मिलती है ना, वो खुशी इस वीक पर्सनल फ्रंट में आप महसूस कर सकते हैं। और ओवरऑल के लिए अगर मैं देखूं तो एस ऑफ राफेल का कार्ड कहता है किसी भी तरीके की सेलिब्रेशन या तो हो रही है या फिर आप चाह रहे हैं। अब देखिए ये सेलिब्रेशन भी सबके लिए डिफ़र करेगी। कुछ लिब्रास के लिए हो सकता है कि आपकी फैमिली में या फिर आपकी एक्सटेंडेड फैमिली या किसी लव्ड वन की फैमिली में शादी, एंगेजमेंट यानी कि कोई बड़ी सेलिब्रेशन है जिसमें आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, जिसमें आप इन्वॉल्व हो रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं। और कुछ के लिए हो सकता है कि छोटी मोटी सेलिब्रेशन या तो हो रही है, जैसे कि रीयूनियन हो गया, गेट टुगेदर हो गया, या फिर आप प्लान कर रहे हैं। और अगर ऐसा भी नहीं है तो सिंपली हो सकता है आप अपने लव्ड वन के साथ ज़्यादा इंटरैक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, उनको आप डिनर लंच पे बुला रहे हैं, या फिर उनके घर आप डिनर लंच पे जा रहे हैं। सिंपली अपने किसी खास इंसान के साथ, दोस्त के साथ या लव्ड वन के साथ आप कॉफ़ी पीने जा रहे हैं या अगेन लंच डिनर के लिए जा रहे हैं। तो किसी तरीके की भी एक एक्टिविटी इस वीक रह सकती है। ओवरऑल के लिए पर्सनल फ्रंट में happiness, joy, satisfaction, eating, drinking, merry making से रिलेटेड चीज़ें रहती हुई दिख रही हैं। एंड, uh, इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस है आप लोगों के लिए कमिंग टुगेदर का कार्ड है। तो देखिए किसी के साथ अगर कुछ इशू मसला हुआ तो वो रिजॉल्व हो सकता है। और दूसरी बात ये कार्ड कहता है कि अगर कुछ इशू मसला हुआ let go करो। प्यार मोहब्बत, एक दूसरे से कनेक्ट करने में, एक दूसरे के साथ you know sharing and caring वाली एनर्जीज़ में ज़्यादा आप इस वीक विश्वास रखें। वैसे तो हमें हमेशा ही ऐसी एनर्जीज़ में होना चाहिए, लेकिन इस वीक आप लोगों के लिए खास गाइडेंस है कि इस चीज़ पे आप फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए एरीज साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of maroon, rust आप लोगों के लिए इस वीक लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था एरीज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए देखें ये कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है एपिफेनी, और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में आप बहुत ज़्यादा किसी भी चीज़ में खुद से इन्वॉल्व नहीं होना चाह रहे हैं, पार्टिसिपेट नहीं करना चाह रहे हैं, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से आप थोड़ा सा विड्रॉ करना चाह रहे हैं। अब देखिए रीज़न सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए हो सकता है कि आपके मन में ना बहुत सारे सवाल चल रहे हैं किसी चीज़ को लेकर और आप उनके आंसर्स पहले जानना चाह रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है आप मेजर एक एक्शन इनिशिएटिव लेने से पहले थोड़ा सा अपना होमवर्क करना चाह रहे हैं, थोड़ा सा चीज़ों को समझना चाह रहे हैं और कहीं देखिए ओवरऑल के लिए एक मिसिंग फीलिंग रह सकती है, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं, वो एक कंप्लीट सेटिस्फेक्शन, खैर कंप्लीट सेटिस्फेक्शन तो कभी भी नहीं मिलती है, बट अदरवाइज देखिए इस कार्ड के हिसाब से देखें तो वो एक सेटिस्फेक्शन नहीं मिलती हुई दिख रही है। किसी चीज़ को ढूंढ रहे हैं, किसी चीज़ को खोज रहे हैं और ये ढूंढना सबके लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है आपकी कोई चीज़ खो रही है, आप उसको ढूंढ रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है वो एक आइडिया ढूंढ रहे हैं, वो एक इंसान ढूंढ रहे हैं, वो एक प्रोजेक्ट ढूंढ रहे हैं जो आपको वो फुलफिलमेंट दे पाए। तो कहीं देखिए फिर से मैं कहूँगी ढूंढते हुए किसी चीज़ को दिख रहे हैं, किसी भी लेवल पे किसी भी तरीके से हो सकती है, फिजिकल, इमोशनल, मेंटल। एंड कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप किसी से गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग ले रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है किसी को गाइडेंस, एडवाइस, काउंसलिंग दे रहे हैं। ओवरऑल कुछ गलत नहीं हो रहा है, कुछ खराब नहीं हो रहा है, लेकिन बहुत कुछ ग्रेट भी नहीं होता हुआ दिख रहा है। और कहीं एक अकेलापन आप चाह रहे हैं या फिर महसूस कर रहे हैं। और ओवरऑल के लिए फिर से मैं कहूँगी चीज़ों में उतना एक्टिवली खुद से इन्वॉल्व होते हुए पार्टिसिपेट करते हुए नहीं दिख रहे हैं।
एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए थ्री ऑफ रफेल का कार्ड है और ये कार्ड सेलिब्रेशन की बात करता है, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग की बात करता है और ये सबके लिए डिफरेंट लेवल्स पे रहता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि कोई सेलिब्रेशन हो रही है आपकी फैमिली में, एक्सटेंडेड फैमिली में, लव्ड वन की फैमिली में, शादी, मैरिज या कुछ भी बड़ा इवेंट हो रहा है जिसमें आप खुद को इन्वॉल्व कर रहे हैं या फिर you know आप पार्टिसिपेट कर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रह रही है। कुछ के लिए हो सकता है आप कोई गेट टुगेदर, रीयूनियन अपने फ्रेंड्स के साथ, या फिर कभी-कभी होता है ना एक्सटेंडेड फैमिली के साथ हम कोई चीज़ प्लान करते हैं। कुछ के लिए हो सकता है वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं और कुछ के लिए सिंपली हो सकता है आप अपने लव्ड वंस के साथ ज़्यादा कनेक्ट कर रहे हैं, बातचीत कर रहे हैं, उनको डिनर पे बुला रहे हैं, लंच पे बुला रहे हैं, या फिर उनके घर डिनर और लंच पे जा रहे हैं, या अदरवाइज़ you know आपके घर में गेस्ट आ रहे हैं। किसी भी तरीके से किसी भी लेवल पे कहीं you know ज़्यादा लोगों से मिलते हुए, कनेक्ट करते हुए, या फिर मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कोई भी रीज़न हो सकता है, ज़्यादा लोगों से मिल रहे हैं, ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, कुछ के लिए सिंपली हो सकता है सोशलाइज कर रहे हैं और ओवरऑल के लिए फन, मज़ा, मस्ती, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग रहती हुई दिख रही है। तो पर्सनल फ्रंट काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। फिर से कहूँगी प्रोफेशनल फ्रंट में कोई इशू नहीं है, कोई मसला नहीं है, लेकिन कुछ बहुत एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट भी आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। एंड इन जनरल यहाँ पर गाइडेंस से हेल्पलेस एंड होपलेस का कार्ड है। तो कोई चीज़ अगर आपको मायूस कर रही है तो प्लीज़ आप अपना अटेंशन उससे हटाएं और जो भी अच्छी चीज़ें हैं, और ख़ासकर पर्सनल फ्रंट में तो हमने देखा एक सेलिब्रेशन या फिर you know बहुत एक लोगों से कनेक्ट करने वाली एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं, उनको एंजॉय करें, उन पे फोकस करें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए विस्ता का कार्ड है। इसके हिसाब से all shades of yellow and orange इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा संडे एंड थर्सडे। तो ये था स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। चलिए सजिटेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ रफेल और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट मिसिंग रहती हुई दिख रही है। जो भी काम आप कर रहे हैं, जो भी आपका गोल है, उसको लेकर वो मोटिवेशन आप नहीं महसूस करते हुए दिख रहे हैं। या मैं ऐसा भी कह सकती हूँ कि एक बोर्डम, एक मोनोटनस एनर्जीज रह रही हैं। अब रीज़न सब सेजिटेरियस के लिए डिफर करेगा, लेकिन जब भी ये कार्ड आता है मैं यही कहती हूँ कि आपके आसपास कुछ भी ख़राब नहीं है, इनफैक्ट आसपास सब कुछ बढ़िया है, लेकिन शायद जो हैप्पीनेस, सेटिस्फेक्शन आप चाह रहे हैं आपको आसपास की चीज़ों से नहीं मिल रही है। और मोस्ट ऑफ द टाइम्स देखिए ये हमारे ही स्टेट ऑफ माइंड की वजह से होता है। और अगर हम चाहते हैं कि हम चीज़ों को एंजॉय कर पाएँ तो हमें थोड़ा सा अपना स्टेट ऑफ माइंड चेंज करना पड़ता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही कहूँगी, अपने आप को किसी ऐसी एक्टिविटी में ज़रूर इन्वॉल्व करें जो वो मोटिवेशन ला पाए, जिसकी वजह से एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट आप महसूस करें। और अगर ऐसा आप करेंगे, आप देखेंगे कि ये वीक आपका बहुत अच्छा जा रहा है। और अगर आपने कॉन्शियस एफर्ट करके इस चीज़ का ख्याल नहीं रखा तो एंड ऑफ द वीक आप थोड़ा सा और डीमोटिवेटेड हो सकते हैं, इमोशनली थोड़ा सा और लो फील करेंगे। एंड अदरवाइज देखिए कुछ ख़राब नहीं होता हुआ दिख रहा है। कुछ के लिए ये भी हो सकता है आपको ऐसे लग रहा है कि भाई आपने वो अपॉर्चुनिटी मिस कर दी, काश आपने उस टाइम पे वो अपॉर्चुनिटी you know ले ली होती तो आज आप बेहतर होते। और आप अगर ऐसा महसूस कर रहे हैं या फिर ऐसे थॉट्स आपको आ रहे हैं तो मैं आपको यही कहूँगी कि जितना आप उन पे, उन थॉट्स पे फोकस करेंगे ना, उतना जो अभी अपॉर्चुनिटीज़ आ रही हैं ना उनको भी आप मिस कर रहे हैं और फिर आगे चल के आप और ज़्यादा परेशान होंगे। तो फिर से किसी ऐसी एक्टिविटी में खुद को इन्वॉल्व करना है जो आपकी मोटिवेशन वापस ला पाए, जो एक एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट ला पाए। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ रफेल का कार्ड है। तो देखिए दोनों ही कार्ड्स कहीं सिमिलर सी एनर्जीज की बात करते हैं। जो आप प्रोफेशनल फ्रंट में महसूस कर रहे हैं, कहीं पर्सनल फ्रंट में भी वही एनर्जीज रहती हुई दिख रही हैं। यानी कि कोई मसला नहीं है, कोई इशू नहीं है, आसपास सब चीज़ें बेहतर हैं, लेकिन कोई भी चीज़ आपको वो हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन नहीं दे पा रही है। और कभी-कभी होता है ना, जब हम इमोशनली लो फील कर रहे होते हैं, हमें ऐसा लगता है कि बस सब कुछ छोड़ छाड़ के ना कहीं भाग जाएं। तो कुछ के लिए लिटरली ऐसी एनर्जीज हो सकती हैं और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि किसी चीज़ को छोड़कर आप आगे बढ़ना चाह रहे हैं। अब देखिए ये कोई भी चीज़ हो सकती है, कुछ के लिए कोई रिलेशनशिप हो सकता है, कुछ के लिए जगह हो सकती है, कुछ के लिए आपका थॉट बिलीफ सिस्टम, अगेन कोई भी चीज़ हो सकती है। क्योंकि ये वीकली रीडिंग है तो ये एनर्जीज इस ही वीक के लिए रहती हुई दिख रही हैं, पूरी आपकी लाइफ के लिए नहीं रहती हुई दिख रही हैं। मैंने खास इसलिए बोला क्योंकि अगर किसी रिलेशनशिप को लेकर आप ऐसा महसूस कर रहे हैं कि भाई छोड़ छाड़ के चले जाएं, तो हो सकता है इस वीक आप उतने इनिशिएटिव्स नहीं ले रहे हैं, अपनी तरफ से इतने एक्शन नहीं ले रहे हैं। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप उनसे ब्रेकअप कर रहे हैं या फिर ऐसा कुछ हो रहा है, इक्का दुक्का की बात अलग है, बट you know किसी भी लेवल पे ऐसी एनर्जीज रह सकती हैं। सिंपली you know इस वीक आपका किसी से ज़्यादा बात करने का मन नहीं कर रहा, आपका किसी से कनेक्ट करने का मन नहीं कर रहा, आपको लग रहा है कि भाई कहीं तो चले जाओ जहाँ पे सुकून मिले, शांति मिले। और फिर से कहूँगी कुछ के लिए ये भी हो सकता है किसी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ना चाह रहे हैं, वो जगह भी हो सकती है। जैसे होता है ना, आप कहीं वेकेशन पे गए और आप आपको लग रहा है कि भाई मज़ा नहीं आ रहा, वापस घर जाओ। तो ये सिर्फ और सिर्फ मैं आपको एग्जाम्पल दे रही हूँ कि किस तरीके से किसी भी चीज़ को छोड़कर आगे बढ़ने वाली एक फीलिंग रह सकती है और कुछ के लिए हो सकता है ऐसा आप कर रहे हैं।
और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि कोई जगह पे आप बहुत इंजॉय कर रहे थे और इस वीक वो छोड़कर आपको जानी पड़ रही है, या फिर आप अपने लव्ड वन के साथ बहुत इंजॉय कर रहे थे और इस वीक आपके लव्ड वन ट्रैवल कर रहे हैं या आप ट्रैवल कर रहे हैं तो थोड़ा सा लो फील कर रहे हैं। अगेन कोई चीज़ या तो आपसे छूट रही है या आप छोड़ रहे हैं, उसकी वजह से भी थोड़ा सा आप इमोशनली लो फील कर सकते हैं। एंड इन जनरल या गाइडेंस है आप लोगों के लिए डिटैच का कार्ड है, तो देखिए बहुत ही you know clear आपके लिए गाइडेंस है। जो भी आपके कार्ड्स हैं, जो भी आप महसूस कर रहे हैं दोनों ही फ्रंट्स के लिए, हो सकता है किसी चीज़ से आप बहुत अटैच महसूस कर रहे हैं तो अपने आप को डिटैच करें। इनफैक्ट मुझे ऐसे लगता है कि हमें हमेशा ही एक डिटैच्ड अटैचमेंट प्रैक्टिस करनी चाहिए अगर हम खुश रहना चाहते हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखें और अगर ऐसा करेंगे इस वीक को बेहतर करेंगे। Astrology से आप लोगों के लिए Virgo साइन का कार्ड है, इसके हिसाब से बेज एंड ब्राउन कलर्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था सैजिटेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए कैप्रिकॉर्न्स आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है फोर ऑफ एरियल और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में थोड़े से आप क्लिंगी चीज़ों को लेकर, सिचुएशन को लेकर या फिर you know किसी इंसान को लेकर हो सकते हैं। When I से क्लिंगी मतलब आप होल्ड ऑन कर रहे हैं, आप let go नहीं कर पा रहे हैं। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि आप you know money, पैसे को लेकर थोड़े से माइज़र हो रहे हैं। इनफैक्ट आप किसी भी चीज़ को लेकर थोड़े से माइज़र हो सकते हैं। कुछ के लिए अगर हम इसी पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो हो सकता है आप अपने आइडियाज़, अपने थॉट्स किसी को भी नहीं शेयर करना चाह रहे हैं, आप अपने तक रखना चाह रहे हैं। इसी तरीके से देखिए अपनी फीलिंग्स, अपना जो भी इमोशन, सेंटिमेंट्स आप महसूस कर रहे हैं। कभी-कभी होता है ना किसी कोवर्कर, कुलीग पे बड़ा गुस्सा आ रहा होता है और हम अंदर ही अंदर उसको पी जाते हैं या फिर हम एक्सप्रेस नहीं करते हैं, या you know किसी कोवर्कर और कुलीग को लेकर बड़ी एक अच्छी फीलिंग हो रही होती है और हम इस चीज़ को भी नहीं एक्सप्रेस करते हैं। तो देखिए आप चीज़ों को शेयर नहीं कर रहे हैं, वो अच्छी भी हो सकती हैं, वो गलत भी हो सकती हैं। गलत जैसे मैंने गुस्सा कहा और अच्छी जैसे कि आप अच्छा फील कर रहे हैं, एक अफेक्शन लव उनके लिए महसूस कर रहे हैं लेकिन आप एक्सप्रेस नहीं कर रहे हैं। ये तो हो गया इमोशंस और फीलिंग्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसी तरीके से मनी, पैसा, आप उसको होल्ड ऑन कर रहे हैं, क्लिंग इन द सेंस कि होल्ड ऑन कर रहे हैं, आप खर्च नहीं करना चाह रहे हैं, आप सेव करना चाह रहे हैं, आपको लग रहा है कि ज़्यादा से ज़्यादा आप इन्वेस्टमेंट कर दें। और कुछ के लिए लिटरली हो भी सकता है कि आप किसी चीज़ में इस वीक इन्वेस्ट कर रहे हैं, which is very good thing. लेकिन मैं आपको यही बोलूँगी कि बैलेंस रखें। कभी-कभी क्या होता है हम बहुत इन्वेस्टमेंट कर देते हैं और फिर आज के लिए हमारे पास तंगी हो जाती है, हम परेशान होते हैं। तो हमें बहुत बैलेंस तरीके से चीज़ों को डील करना है, हमने इन्वेस्ट भी करना है, हमने आज भी इंजॉय करना है, खुद को टाइट भी नहीं करना है। और ये जनरल रीडिंग है तो सबके लिए डिफरेंट सिचुएशंस होंगी। मैं ब्रॉडर लेवल के लिए एनर्जी के पॉइंट ऑफ व्यू से फिर से आपको समझाऊं तो किसी चीज़ से बहुत अटैच हो रहे हैं या फिर किसी चीज़ को बहुत होल्ड ऑन कर रहे हैं। वो मनी, पैसा भी हो सकता है, आपका idea, thought process, belief system भी हो सकता है, जगह भी हो सकती है, प्रोजेक्ट भी हो सकता है, टीम भी हो सकती है। और ये कार्ड आपको यही कहता है कि आप बैलेंस तरीके से इन चीज़ों को करें, बहुत ज़्यादा होल्ड ऑन ना करें जिसकी वजह से आप परेशान हो आगे चल के। एक मॉडरेट एनर्जीज आप मेंटेन करें। Otherwise this is not a negative card, कुछ भी गलत नहीं हो रहा है। बट येस, जैसे मैंने आपको बताया ना कि होल्ड ऑन करते जा रहे हैं, किसी चीज़ को let go नहीं कर, कर पा रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। जैसे हमें किसी कुलीग की या बॉस की या जो हमारे साथ काम करते हैं उनकी बात बुरी लग गई, अब हमने दिल पे लगा लिया, अब हम क्रिप करते जा रहे हैं। ये अगेन मैं एक एग्जांपल दे रही हूँ आपको। इस तरीके की कोई भी चीज़ हो सकती है, अच्छी चीज़ भी हो सकती है। और मैंने हमेशा कहा है कोई चीज़ जितनी भी अच्छी हो, ज़रूरत से ज़्यादा होती है तो परेशान करती है। तो अगर अच्छी भी कोई चीज़ है, जैसे सेविंग करना अच्छी बात है, उसको भी अगर आप टू मच कर रहे हैं तो फिर वो आपको परेशान करेगी। तो इस तरीके से किसी भी चीज़ को टू मच अगर होल्ड ऑन कर रहे हैं तो चेक करके करेक्ट करें। अदरवाइज़ ठीक है, स्टेबिलिटी रहेगी, सिक्योरिटी रहेगी, मनी पैसे से रिलेटेड भी एक you know आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। This is not a negative card, अच्छा कार्ड है तो अच्छा ही इस पॉइंट ऑफ व्यू से रहता हुआ दिख रहा है। ये वीक मटेरियलिस्टिक टैंजिबल चीज़ों पे ज़्यादा फोकस है और उन्हीं से ही रिलेटेड फिर से कहूँगी स्टेबिलिटी सिक्योरिटी आ रही है या फिर कैसे आए आप उस पर फोकस कर रहे हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए नाइन ऑफ रफेल का कार्ड है। Oh my God, one of the most beautiful cards in the deck. ये कार्ड कहीं विश कम ट्रू की बात करता है। तो मैं ये नहीं कहूँगी कि सब कैप्रिकॉन्स की कोई विश, कोई डिज़ायर पर्सनल फ्रंट में पूरी हो रही है, लेकिन यस, कुछ के लिए डेफिनेटली ये हो रह सकता है और दूसरों के लिए ये हो सकता है कि जो भी आपकी विश है, डिज़ायर है, आप उस पर फोकस कर रहे हैं। क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम्स हम अपनी विशेज़ और डिज़ायर्स को ना तो एक्नॉलेज करते हैं और ना ही उन पर इतना अटेंशन देते हैं और ना ही उस डायरेक्शन में बहुत ज़्यादा एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं। और एक रीज़न ये भी होता है कि अंदर से हम फिर परेशान होते हैं, हम ड्यूटी समझ के काम कर रहे होते हैं या फिर हमें लगता है कि भाई ये इम्पॉर्टेंट है, दूसरों के लिए इम्पॉर्टेंट है और हम अपने बारे में इतना नहीं सोच रहे होते हैं। तो इस वीक अगेन या तो कोई विश डिज़ायर किसी भी लेवल पे पूरी हो रही है। मैं हमेशा कहती हूँ वीकली रीडिंग में बहुत बड़ी चीज़ें नहीं होती हैं, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, इक्का दुक्का के लिए बड़ी चीज़ भी हो सकती है। और अगर नहीं हो रही आपकी कोई विश, जैसे मैंने बताया कुछ के लिए रहेगा, तो आप उस डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स ले रहे हैं। और यकीन मानिए जब हम अपनी विशेस के डायरेक्शन में, यानी कि विश पूरा करने के डायरेक्शन में एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हैं तो इक्वल हमें खुशी मिलती है, क्योंकि फिर एक उम्मीद, एक होप जागती है, यस अब ये हमारी विश पूरी हो जाएगी। ऑल इन ऑल ये वीक पर्सनल फ्रंट से रिलेटेड बहुत अच्छा रहता हुआ दिख रहा है। ये कार्ड कहीं हैप्पीनेस, जॉय, सेटिस्फेक्शन की तो बात करता ही है, साथ ही साथ eating, drinking, merry making, love, you know, emotions, feelings की भी बात करता है। और इसी से ही रिलेटेड कुछ ना कुछ एक्टिविटी, कुछ ना कुछ आपके पर्सनल फ्रंट में हो रहा है। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो सिचुएशन, सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से ओपन अप का कार्ड है। तो देखिए ये कार्ड खास मुझे प्रोफेशनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है, क्योंकि ये दोनों सेम कार्ड्स हैं और इसी कार्ड की गाइडेंस ओपन अप का कार्ड है। तो अगर हम इसके हिसाब से देखें तो ये कार्ड कहता है कि अगर आपने अपने आप को क्लोज कर लिया है, आप you know थोड़े से रिजिड हो रहे हैं, थोड़े से फिक्सेटेड हो रहे हैं, तो प्लीज़ अपने आप को ओपन अप करें। और साथ ही साथ ये कार्ड ये भी कहता है कि अगर आपको हेल्प की ज़रूरत है, सपोर्ट की ज़रूरत है, तो रीच आउट करें उन लोगों को जिनको आपको लगता है कि आपको हेल्प कर सकते हैं, सपोर्ट कर सकते हैं। सो अपने आप को क्लोज ना करें किसी भी चीज़ के लिए, रिजिड फिक्सेटेड ना हो, थोड़े से फ्लेक्सिबल रहें। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Scorpio साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से जो भी समुद्र के रंग होते हैं, सी ग्रीन, सी ब्लू, इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे। एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा ट्यूसडे। तो ये था कैप्रिकॉन्स आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए एक्वेरियस आप लोगों के लिए देखेंगे कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है द व्हील। द व्हील का कार्ड Tarot में मूवमेंट की बात करता है। इनफैक्ट बहुत एक स्पीड वाली मूवमेंट की बात करता है, चीज़ों के आगे बढ़ने की बात करता है और कहीं लक फॉर्चून के फेवर भी करने की बात करता है। इस हिसाब से देखें तो पीछे किसी भी चीज़ में अगर आप स्टक फील कर रहे थे, अटका हुआ फील कर रहे थे और आपको लग रहा था कि कब ये चीज़ें आगे बढ़ेंगी, कब you know एक मूवमेंट आएगा, एक शिफ्ट आएगा, तो इस वीक वो होता हुआ दिख रहा है। और इसी हिसाब से देखें तो कुछ एक्वेरियस के लिए लिटरली हो सकता है आप ट्रैवल कर रहे हैं, ट्रैवल करना चाह रहे हैं, नहीं तो जैसे कि अभी मैंने आपको बताया पीछे किसी चीज़ में आप अटका हुआ महसूस कर रहे थे तो कहीं उससे आप आगे बढ़ रहे हैं और अदरवाइज़ भी एक मूवमेंट आती हुई दिख रही है। इनफैक्ट बहुत तेज़ी से चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। और कहीं देखिए व्हील ऑफ फॉर्चून अच्छी अपॉर्चुनिटी की भी बात करता है और इस हिसाब से देखें तो अच्छी अपॉर्चुनिटी इस वीक आ सकती है या फिर मैं कहूँगी आएगी, लेकिन अगर आपने थोड़ा सा भी टाइम लगाया चीज़ों को समझने के लिए, अंडरस्टैंड करने के लिए, तो फिर आप उसको मिस कर देंगे, क्योंकि जैसे कि अभी बताया व्हील ऑफ फॉर्चून स्पीड से चीज़ों के आने की, होने की बात करता है। तो थोड़ा सा अलर्ट रहें, थोड़ा सा अवेयर रहें, क्योंकि अगर आप अलर्ट नहीं रहे तो अपॉर्चुनिटी को मिस कर सकते हैं। एंड अदरवाइज़ देखिए फॉर्चून आपको फेवर करेगा, लक आपका साथ देगा, और जब फॉर्चून और लक फेवर कर रहे होते हैं ना, तो चीज़ें नहीं भी ठीक चल रही होती तो भी हमारे फेवर में हो जाती हैं। ऑल इन ऑल ये वीक अच्छा जाता हुआ दिख रहा है, बट येस एक स्पीड रहेगी। और कुछ के लिए ये भी हो सकता है कि एक्सटर्नल फ्रंट में चीज़ें इतनी तेज़ी से जा रही हैं कि आप उनके साथ अपनी स्पीड मैच कर रहे हैं। कुछ के लिए हो सकता है कि आप बहुत तेज़ी से अपने गोल, अपने मकसद को अचीव करना चाह रहे हैं। तो जो भी होगा इस वीक आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं, कहीं चीज़ें आपके फेवर में रहती हुई दिख रही हैं। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है टेन ऑफ राफेल, और ये कार्ड कहीं एंडिंग बिगनिंग की बात करता है और यहाँ पर नेगेटिव एंडिंग बिगनिंग नहीं है, बहुत ही ब्यूटीफुल, बहुत ही पॉजिटिव एंडिंग बिगनिंग है। होता है ना, हमें लगता है कि कब ये फेज़ हमारा एंड हो, नया फेज़ शुरू हो। स्पेशली देखिए मैं एग्जांपल के तौर पे आपको बताती हूँ, अगर कोई इंसान किसी के साथ रिलेशनशिप में है, शादी का उनका गोल है, तो उनको क्या लगता है कि भाई ये अब एक दूसरे से मिलने जुलने का पीरियड ख़त्म हो, मैरिज हो। अब मैरिज होती है तो एक खुशी भी होती है, लेकिन साथ ही साथ कहीं एक हल्का सा फियर भी होता है, रेस्टलेसनेस भी होती है, क्योंकि जब भी, भी हम किसी भी नई चीज़ में स्टेप इन करते हैं जो कि हम नहीं जानते हैं, जिसके बारे में हम नहीं जानते हैं, तो थोड़ा सा एक you know fear is not the right word, but yes anxious energies होती हैं, पॉजिटिव एंक्शियस वाली एनर्जीज, तो उस तरीके की चीज़ें भी रह सकती हैं। But yes, ten of Raphael का कार्ड कहता है कि कोई चीज़ पे आप बहुत टाइम से काम कर रहे थे और आपको लग रहा था कब ये कंप्लीट होगी, वो कंप्लीट इस वीक हो सकती है, या फिर उसी से रिलेटेड पॉजिटिव डायरेक्शन में चीज़ें जा रही हैं और नई एक शुरुआत हो रही है जिसके लिए आप बहुत खुश फील कर रहे हैं, हैप्पी फील कर रहे हैं। ये कार्ड कहीं लव्ड वंस के साथ ज़्यादा इंटरेक्ट करने की, बातचीत करने की, किसी चीज़ को सेलिब्रेट करने की, ईटिंग, ड्रिंकिंग, मेरी मेकिंग की भी बात करता है, तो कुछ ऐसा भी रहता हुआ दिख रहा है। होता है ना, हमने कोई चीज़ कंप्लीट करी, अब हम नई चीज़ शुरू कर रहे हैं, या फिर कोई चीज़ हमने कंप्लीट करी इन द सेंस हमने उसको अचीव कर लिया, हमारा कोई गोल था। अब जैसे देखिए मैरिज का ही अगर मैं एग्जांपल दूं तो जब ये नई शुरुआत होती है तो हम सेलिब्रेट करते हैं, है ना, इसको हम मैरिज बोलते हैं। तो इस तरीके से कोई सेलिब्रेशन भी रह सकती है, या फिर आपने कुछ अचीव किया, आप अपने लव्ड वंस के साथ उसको सेलिब्रेट करना चाह रहे हैं और गेट टुगेदर रीयूनियन हो रहा है, या आप सिंपली अपने लव्ड वन से ज़्यादा मिल रहे हैं, उनको लंच पे बुला रहे हैं, डिनर पे बुला रहे हैं, उनके घर लंच डिनर पे जा रहे हैं। तो फिर से कहूँगी ईटिंग ड्रिंकिंग मेरी मेकिंग रह रहा है।
साथ ही साथ हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। एक फेज किसी भी लेवल पे एंड हो रहा है, नया शुरू हो रहा है। तो all in all personal front बहुत अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। इनफैक्ट प्रोफेशनल भी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। इस हिसाब से आपका पूरा हफ्ता ही अच्छा जा रहा है। और देखिए यहाँ पे रीबिल्ड का कार्ड है और ये ज़्यादा मुझे पर्सनल फ्रंट के लिए रहता हुआ दिख रहा है कि आप नए सिरे से चीज़ों को क्रिएट करेंगे, नए सिरे से चीज़ों को बनाते हुए दिख रहे हैं। एंड Astrology से आप लोगों के लिए Taurus साइन का कार्ड है। इसके हिसाब से ऑल ब्राइट शेड्स इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा फ्राइडे। तो ये था एक्वेरियस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए। तो चलिए पाइसेस आप लोगों के लिए देखें कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो प्रोफेशनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए कार्ड है किंग ऑफ राफेल और ये कार्ड कहता है कि इस वीक स्पेसिफिकली प्रोफेशनल फ्रंट में एक सेटिस्फेक्शन, एक हैप्पीनेस, एक जॉय आप महसूस कर सकते हैं। अब देखिए रीज़न सब पाइसेस के लिए डिफर करेगा, लेकिन जो भी आपके प्रोफेशनल फ्रंट में हो रहा है, कर रहे हैं, उसी को लेकर फिर से मैं कहूँगी बहुत खुश आप होते हुए दिख रहे हैं। और सोर्स ऑफ हैप्पीनेस कहीं मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें नहीं रहती हुई दिख रही हैं। होता है ना कभी-कभी किसी काम को लेकर हम बड़े पैशनेट होते हैं या बड़ा इंजॉय करते हैं, इस वजह से एक हैप्पीनेस हमें महसूस करती है, तो वो वाली एक खुशी रहती हुई दिख रही है। और कहीं देखिए किंग ऑफ राफेल कहीं एक फिगर को भी रिप्रेजेंट करता है, यानी कि किसी इंसान की भी बात करता है। तो कुछ के लिए हो सकता है कि भाई कोई लिटरली इंसान है जो बहुत आपको सपोर्ट कर रहे हैं, बहुत उनके साथ आपका इमोशनल लेवल पे कनेक्शन है और उनकी तरफ से जो भी एक सपोर्ट मिल रहा है वो एक हैप्पीनेस जॉय दे रहा है, या फिर आपके वर्क फ्रंट में बहुत एक कोऑपरेटिव सपोर्टिव सी एनर्जीज हैं। इक्का दुक्का के लिए मनी पैसा भी एक रीज़न रह सकता है, या फिर मनी पैसे से जो एक स्टेबिलिटी आती है, सिक्योरिटी आती है, उसको लेकर एक खुशी जब हम महसूस करते हैं। तो ओवरऑल देखिए जो भी रीज़न रहे हैप्पीनेस जॉय रहती हुई दिख रही है। और कुछ के लिए फिर से मैं कहूँगी कोई इंसान भी हो सकते हैं जिनसे आपकी ज़्यादा बातचीत हो रही है, हो सकता है बहुत टाइम से आप उनसे कनेक्ट करना चाह रहे थे, इस वीक आप कनेक्ट कर रहे हैं। या फिर कुछ के लिए ये भी हो सकता है ऑलरेडी ये इंसान आपकी लाइफ में है और इस वीक ज़्यादा आपकी उनसे बातचीत हो रही है, या फिर उनकी तरफ से एक सपोर्ट, एक कोऑपरेशन आपको मिल रही है, या आप उनको सपोर्ट कर रहे हैं, कोऑपरेट कर रहे हैं। तो अगेन कुछ भी हो सकता है। मोटा माटी बात यह है कि आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं, कहीं इमोशनल सेंटिमेंटल आप चीज़ों को लेकर, लोगों को लेकर, जो काम कर रहे हैं उसको लेकर होते हुए दिख रहे हैं, और बचकानी इमोशंस, बचकानी फीलिंग्स नहीं रहती हुई दिख रही हैं, बहुत मैच्योर इमोशंस, फीलिंग, सेंटिमेंट्स रहते हुए दिख रहे हैं और आप खुश रहते हुए दिख रहे हैं। सबसे बड़ी बात यह है। एंड पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए एट ऑफ एरियल का कार्ड है और देखिए ये कार्ड कहता है कि पर्सनल फ्रंट में किसी चीज़ को लेकर बहुत एक हार्ड वर्क करते हुए दिख रहे हैं। Hard work I think is not the right word. जो भी कर रहे हैं ना बड़ी डिवोशन, बड़ी डेडिकेशन से कर रहे हैं और उसके लिए एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए अगेन सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे। अगर आप वेकेशन पे जाना चाह रहे हैं तो आप उसके लिए एफर्ट करते हुए दिख रहे हैं, यानी कि आ, कैसे जाएं, क्या करें, क्या आपको जगह पे वेकेशन जाना चाहिए, वेकेशन पे जाना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ एग्जांपल दे रही हूँ कि जो भी काम कर रहे हैं ना बड़ी डिवोशन डेडिकेशन के साथ कर रहे हैं, फुल्ली इन्वॉल्व होते हुए कर रहे हैं और जो भी आप की डेडिकेशन डिवोशन है उसको लोग आपके आसपास के यानी कि आपके loved ones, close ones acknowledge करते हुए दिख रहे हैं, अप्रिशिएट करते हुए दिख रहे हैं। तो ऑल इन ऑल आप बहुत अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं। एंड छोटी छोटी सी चीज़ों पे, छोटी छोटी सी डिटेल्स पे भी आप अटेंशन देते हुए दिख रहे हैं। मनी, पैसा, मटेरियलिस्टिक, टैंजिबल चीज़ें आपका फोकस रह सकता है, यानी कि आप उस पर ज़्यादा अटेंशन दे रहे हैं और बहुत प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होके चीज़ों को करते हुए दिख रहे हैं। तो देखिए दोनों ही फ्रंट्स के कार्ड बहुत ही ब्यूटीफुल हैं और इस हिसाब से ये वीक आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छा जाता हुआ दिख रहा है। थोड़ा सा एनर्जीज रिवर्स हैं। प्रोफेशनल फ्रंट में हम थोड़ा सा प्रैक्टिकल रियलिस्टिक होते हैं और इमोशंस कम होती हैं और इमोशनल फ्रंट में हम ज़्यादा इमोशनल सेंटिमेंटल होते हैं। लेकिन आप लोगों के लिए इस वीक अपोजिट हो रहा है। आप प्रोफेशनल फ्रंट में इमोशनल सेंटिमेंटल हो रहे हैं और पर्सनल फ्रंट में थोड़े से रियलिस्टिक प्रैक्टिकल हो रहे हैं। बट जो भी हो आप अच्छा फील करते हुए दिख रहे हैं, जो आप चाह रहे हैं उसी से रिलेटेड एफर्ट पर्सनल फ्रंट में कर रहे हैं। और हो सकता है कि इस वीक आपको वो आउटकम या फिर वो रिजल्ट ना मिले, लेकिन आप भी महसूस कर रहे हैं कि भाई मिल जाएगा आगे चल के वो आउटकम, वो रिजल्ट। और कुछ के लिए लिटरली हो सकता है कि आप और नॉलेज और you know जानकारी जो भी आप चाहते हैं पर्सनल फ्रंट में उसको एक्वायर करना चाह रहे हैं, लेना चाह रहे हैं। एंड इन जनरल या फिर गाइडेंस से रिफ्यूजिंग टू सी का कार्ड है। तो कुछ चीज़ों को आप देख के अनदेखा, सुन के अनसुना कर रहे हैं। अब देखिए क्या है ना कि इसका जो एक आउटकम है, रिजल्ट है, वो आपको इस वीक नहीं मिलेगा, लेकिन आगे चल के आप परेशान हो सकते हैं। क्योंकि आज अगर मैंने किसी चीज़ के लिए आंखें बंद कर ली तो अभी तो मैंने उस चीज़ को अवॉइड कर दिया है ना, अभी तो वो चीज़ मुझे तंग नहीं कर रही है, लेकिन क्या होगा बैक एंड पे वो चीज़ एक्युमुलेट होती जा रही है, बढ़ती जा रही है, बढ़ती जा रही है। एक एग्जाम्पल देती हूँ, हेल्थ है जैसे, है ना, और छोटा मोटा कुछ इशू दिख रहा है, अब आप इग्नोर कर रहे हो, कौन जाएगा डॉक्टर के पास यार, छोड़ो ना, कुछ नहीं होता, और घर में आपने ऐसे ही घरेलू चीज़ें ले ली, विच इज़ वेरी गुड, हमें पहले घर से ही शुरू करना चाहिए, बट फिर भी अगर नहीं ठीक हो रहा है तो आपको ये नहीं समझ में आ रहा कि भाई आप एक बार ही अपना टेस्ट कराएंगे, आपको क्लियर हो जाएगी पिक्चर, अगर कुछ है तो स्टार्टिंग में ही उसकी मेडिसिन लेके आप क्योर कर सकते हैं। आंखें बंद करने से वो चीज़ ठीक नहीं हो रही। हाँ, उस टाइम आपको नहीं महसूस हो रहा, लेकिन पंद्रह दिन बाद, महीने बाद जब वो प्रॉब्लम या तकलीफ़ बढ़ती जाएगी, फिर जब आप देखेंगे तो उसको ठीक करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। इसी तरीके से रिलेशनशिप में भी हमारे को you know कोई बहुत लव करते हैं, बहुत हमें प्रायोरिटाइज़ करते हैं, हम उनको इग्नोर करते रहते हैं, हम नहीं उनकी बात सुनते हैं, या हमें कोई अच्छी एडवाइस ही दे रहा है हमारा वेल विशर, हम उसको इग्नोर कर रहे होते हैं, तो उस टाइम हमें उसका रिज़ल्ट या मैं कहूँगी उसका एक असर नहीं दिखता है, लेकिन जब दिखता है तब लेट हो चुकी होती है और फिर चीज़ों को ठीक करना मुश्किल हो जाता है। तो यहाँ पर मैं आपको यही बोलूँगी कि थोड़ा सा भी कोई चीज़ आपको ठीक नहीं लग रही, उसको एक्नॉलेज करें, और जैसे इंग्लिश में कहावत है ना, a stitch in time saves nine, इसी तरीके से आप इस वीक उसको एक्सेप्ट करेंगे या उस पर अटेंशन देंगे, उसको ठीक करेंगे तो आगे के लिए आप चीज़ों को सुधार लेंगे। तो कोई भी चीज़ ठीक नहीं लग रही उसको इग्नोर ना करें, अनदेखा ना करें, अनसुना ना करें। नटशेल में आपके लिए यही एक गाइडेंस है। एंड Astrology से आप लोगों के लिए यूरेनस का कार्ड है, इसके हिसाब से all shades of blue indigo इस वीक आप लोगों के लिए लकी रहेंगे एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा सैटरडे। तो ये था पाइसेस आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।